नमस्कार दोस्तों, YADAV PLUMBER यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। अभी देखिए बोर है ना अपना, तो उसमें कौन सा एनआरबी अपने को लगाना चाहिए और जो बोर के टाइम में जो एनआरबी लगता है ना उसमें और जो लगाने वाले हैं उसमें क्या अंतर होता है, ठीक है। तो वीडियो पूरा देखिए, आपको एक एक बात समझ में आएगा। तो इधर पूरा फिनिशिंग करके आपको दिखाएँगे, चैम्बर भी बना बिना भी सब दिखाएँगे और आल टू ऑल जो भी कनेक्शन है बोर का वो करके आपको दिखाएँगे और कितने इंची का इसमें कनेक्शन होना चाहिए मिनिमम, तो वो भी आपको बताएँगे। तो आपसे निवेदन है कि वीडियो आप पूरा देखिए। और अभी इधर कितने बाई कितने का चैम्बर अपने को बनाना चाहिए और कौन सा एनआरबी अपने को बोर में लगाना चाहिए, ठीक है। तो अभी अभी आप देख सकते हैं जो कि अभी अपना इधर बोर है और इसको चारों तरफ से गड्ढा हुआ है और भी अपने को डाउन करना है, तो कम से कम अभी छः इंची और डाउन करना पड़ेगा, फिर अपना उधर चैम्बर बन पाएगा। तो इस हिसाब से अपने को कम से कम छः इंची और डाउन करेंगे, फिर अपना इधर बैठ पाएगा। तो और कितना नीचे जाना चाहिए वो भी आपको बताएँगे। तो आपसे निवेदन है कि वीडियो पूरा देखिए आप, तो करके भी दिखाएँगे आपको। तो अभी इसको कटिंग करते हैं, चारों तरफ से मिट्टी निकालते हैं हल्का, तभी ब्रेकर लगने वाला है अपने को। तो वायर बोर्ड ला दिए, तो अभी ब्रेकर ला के फिर अपने को नीचे का तोड़ना है। तो अभी इसको निकालते हैं मिट्टी, फिर आपको दिखाते हैं। तो अपना ये बोर है ना जो एक्चुअली, तो अभी इधर अपना बोर का मिट्टी निकालने के बाद तो हल्का भी मिट्टी निकालने का है और इधर अपना एक बाई डेढ़ का चैम्बर बनाने का है। तो आप एक बाई डेढ़ का भी बना सकते हैं और एक बाई डेढ़ बाई डेढ़ का भी बना सकते हैं। तो अभी बाद में डिसीजन हुआ है, तो इधर अपने को डेढ़ बाई डेढ़ का चैम्बर लगाने का है, जो कि पीवीसी चैम्बर है। तो अभी इसको इधर फिट करने का है। तो अभी आगे अभी मिट्टी निकालते हैं, उसके बाद आपको दिखाते हैं। तो अभी मिट्टी निकालना निकालने का काम चालू है, तो अभी आप देख सकते हैं जो कि अभी मिट्टी निकाल रहे हैं। और कितना अपने को नीचे रहना चाहिए तो अभी आपके सामने है।
अभी मिट्टी क्या हुआ, चारों तरफ़ मिट्टी है तो इसीलिए मिट्टी को अभी निकाल के जो बोर का ऊपर का लॉक होता है ना तो अपने को कम से कम नीचे जाना चाहिए, इसी हिसाब से मिट्टी निकाला गया है। तो अभी मिट्टी निकालने के बाद पाइप को भी कटिंग कर दिए, जो कि पाइप ग्राइंडर से कटिंग किए हैं। तो आप एक्सा ब्लेड से भी कटिंग कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो अपन अभी ग्राइंडर से कटिंग किए हैं चारों तरफ़ से और बीच में एक चीर मार दिए तो अपने को बोर का पाइप जो है ना, वो आसानी से निकल जाएगा, कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा। तो अभी पाइप निकालते हैं, फिर इधर चैम्बर बनाते हैं। तो कौन सा अपने को एनआरबी लगाना चाहिए वो भी आपको क्लियर बताएँगे और दिखाएँगे भी। और अभी ए एन आर बी है ना तो इसमें क्या प्रॉब्लम हो जाता है बाद में और इससे क्या नुकसान है वो भी आपको बताएँगे। तो अभी आप देख सकते हैं, पहले इसमें डायरेक्ट पाइप लगाने के लिए बना था, लेकिन अभी ये कनेक्शन हो जाएगा तो इससे अपने को टाकी में प्रॉपर पानी चला जाता रहेगा। तो इधर अभी पाइप निकालते हैं, फिर आपको आगे दिखाते हैं। और ये अपना एक इंची का पाइप इसमें कनेक्शन करने का है। तो अभी पाइप निकालने के बाद आप देख सकते हैं, या और जो पुना पुराना वाला एनआरबी है ना, तो इसको भी चेंज करने का है। तो इसमें क्या प्रॉब्लम है, क्योंकि ये अपना पूरा लोहे का है और अपने को पूरा एल्युमिनियम, सॉरी अपने अपने को पूरा पीतल का चाहिए। तो अभी ये लोहा का है, तो लोहे में क्या होता है ना, बाद में जंग पकड़ता है, सार्क पकड़ता है, तो इसलिए अपने को बार बार ख़राब होता है। तो ये अपना लोहा का है, तो इसलिए लोहे का नहीं लगाने का है, अब पीतल का ही लगाने का है एनआरबी। तो पीतल में भी हैवी वाला आता है।
तो अभी आप एनआरबी देख सकते हैं और ये अपना पूरा लोहे का एनआरबी है। तो इसमें क्या है ना, इसका हाइट भी ज़्यादा है और इसका लाइफ भी कम है। तो अपने को कौन सा एनआरबी लगाना है तो वो भी आपको दिखाएँगे। और जो अपना लोहे का एनआरबी है ना, अभी आप देख सकते हैं जो कि पीतल का एनआरबी रखा गया है और इसका और उसमें लेंथ आप देख सकते हैं बहुत ही कम है, इसके आधा है और इसका लाइफ भी ज़्यादा है और इसका प्राइस भी आप मिनिमम है जो कि चार सौ अस्सी रुपये का है। और एक रेगुलर आता है, एक हैवी आता है और ये हैवी में दिया है, हैवी में है ये, तो इसका लाइफ ज़्यादा है। और जो लोहे वाला है ना, तो क्या होता है ना, जो महाराष्ट्र का पानी है वो पानी खार है, तो इसके लिए वो जंग जल्दी पकड़ता है। कोई भी नल हो और कोई भी नल हो तो उसमें जंग जंग ज़्यादा पकड़ता है। तो इसलिए अगर पीतल का एनआरबी लगाते हैं तो उसका लाइफ ज़्यादा दिन चलेगा। और अभी उसमें और इसमें आप देख सकते हैं कि किसमें कम जगह लगता है। तो अगर बड़ा वाला आप लगाते हैं तो जितना आप बड़ा वाला लगाएंगे उतना नीचे जाएगा, तो और नीचे जाएगा तो बाद में अगर रिपेयर अपने को करना हो तो उसमें दिक्कत होता है। छोटा वाला लगाएंगे तो अपने को ज़्यादा नीचे नहीं जाएगा, ज़्यादा डीप नहीं जाएगा बोर, तो बोर को निकालने में आसानी होगा। तो अगर बोर का कभी भी यूनियन आप लगाते हैं तो यूनियन आप नीचे ना लगाएं और यूनियन कभी भी ऊपर ही लगाएं और जो जिधर से आप पाइप आगे जा रहा है उधर ही लगाएं। जैसे लगा है वैसे लगाएंगे तो यूनियन खोलने के बाद आसानी से आपका बोर ऊपर आएगा, ठीक है। तो छोटा और बड़ा एनआरबी लगाने से यही फ़ायदा है। तो कभी भी छोटा ही एनआरबी लगाइए, नॉन रिटर्न वाल बोलते हैं, एनआरबी बोलते हैं। तो इसका और जो पुराने वाला था तो उसमें तो जो लोहे वाला एनआरबी होता है ना, उसका लाई जो हाइट ज़्यादा होता है और ये, ये अपना पीतल का है तो पीतल का कॉस्टली आता है जो कि चार सौ अस्सी रुपये का है। और ये ऑटोमेटिक प्रेस होता है, जैसे एनआरबी आप लगाते हैं ना तो इधर से पानी सीधे आगे जाएगा, रिटर्न नहीं आता है। तो एनआरबी से यही मतलब है। तो बस अपने को बोर से पानी जाना चाहिए, रिटर्न पानी नहीं आना चाहिए। अगर एक पाइप है और दो बोर कनेक्ट करते हैं तो इसके लिए एनआरबी इधर लगाया जाता है कि इसमें पानी रिटर्न ना जाए, कि बस इसमें से पानी निकले और इधर से पानी आ ना पाए, तो इसलिए एनआरबी लगाया जाता है। एनआरबी लगाने से मेन मस, मक, मेन मतलब यही है, ठीक है।
अगर कुछ बोलने में दिक्कत है तो उसके लिए माफ़ी मांगते हैं। तो एन आर बी अभी लगा दिए और बोर का भी कनेक्शन कर दिए। तो अभी बोर पूरा फाइनल होने के बाद आप देख सकते हैं कैसा दिखता है। तो जितना कम आप छोटा एन आर बी लगाते हैं उतना आपका कम हाइट उठेगा। तो पूरा फिनिशिंग होने के बाद आप देख सकते हैं, जो कि पाइपलाइन सब करने के बाद और इधर चैम्बर वीम्बर सब बना दिए, जो कि चैम्बर इधर डेढ़ बाई डेढ़ का बनेगा। तो अंदर अंदर कम से कम पंद्रह बाई ग्यारह मिलना चाहिए। फिर अपना पीवीसी का डेढ़ बाई डेढ़ का चैम्बर बैठता है, ठीक है। तो अभी अपना सब चैम्बर बना दिए और चैम्बर हर छोटा और बड़ा भी आता है, अंदर अंदर भी आता है, बाहर बाहर भी आता है। तो चैम्बर कभी भी अगर आप लगा रहे हैं तो चैम्बर एक बार आप डिसीजन कर लीजिए और ला देंगे तो सबसे बेस्ट रहता है, ठीक है। अभी जो भी अपना था वो बोर का कनेक्शन कर दिए। तो दस रुपये बचाने के चलते बाद में एन आर बी बड़ा लगाएंगे तो दिक्कत होता है। अगर छोटा वाला एन आर बी लगाते हैं तो आपका जगह भी कम बचेगा और कम जगह में आपका काम हो जाएगा, ठीक है। तभी सब जो भी कनेक्शन करना था वो सब कनेक्शन कर दिए और बोर का भी। तो ऐसा अगर बोर का कनेक्शन करते हैं तो इसका लाइफ ज़्यादा है और एन आर बी छोटा वाला ही लगाएं, जो कि पीतल का ही लगाएं एन आर बी। पीतल का एन आर बी लगाने से जंग नहीं पकड़ता है, ठीक है। और इसका प्राइस भी इतना ज़्यादा नहीं है, मीडियम मीडियम है। तो अभी वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नए वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।